अरे भाई ये क्या कर रही हैं? मैं DSR कर रहा हूं DSR क्या होता है? DSR को धान की सीधी बुबाई भी कहते हैं इसमें बीजों से चाबल की फसल की स्थापना सीधे खेतों में की जाती है इसके बहुत सारे फाइदे होते हैं जैसे की उपकरणों की आवश्चक्ता कम होती है श्रम लागत 30 से 40 परसेंट कम हो जाती है और समय भी बचता है रोपे गए चाबल की तुलना में सीधे बीज वाले चाबल 10 दिन पहले पक जाते हैं और पानी की भी काफी बचत होती है सीधी बुवाई से मिट्टी के जैविक तक्वों की सही मात्रा बनी रहती है जिससे फसल की गुनवत्ता और उपज में सुधार होता है और सबसे महत्वपूर्ण बात इस प्रक्रिया से आपको कार्बन क्रेडिक मिलता और आयमें बर्दिधी होती है हुआ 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 है हुआ हुआ